टीवी के मशहूर शो नामकरण में नील और अवनी की ऑन स्क्रीन जोड़ी को काफी पसंद किया जाता है और अब खबर आ रही है कि ये जोड़ी ऑफ कैमरा भी काफी क्लोज आ रही है। अक्सर नील यानी जैन इमाम को टीवी एक्ट्रेस अवनी यानी अदिति राठौर के साथ देखा जाता है। खबरों की माने तो सेट पर भी जैन और अदिति हमेशा साथ रहते हैं। हाल में एक इंटरव्यू के दौरान जैन ने खुद कह दिया है कि वो अदिति राठौर से शादी करना चाहते हैं। उन्होंने अदिति की तारीफों की पुल बांध दिए। जैन ने कहा, अदिति बहुत अच्छी एक्टर हैं। मैं उनके हार्ड वर्क से बहुत इम्प्रेस हूँ। वो बहुत इंस्पायर करती हैं। जब हम रिहर्सल करते हैं, वो तब भी अच्छे से अपने लाइंस बोलती हैं। अगर मुझे मौका मिला तो मैं उनसे शादी कर लूंगा। बता दें, नामकरण सीरियल साल 2016 से चल रहा है। इस टीवी शो की कहानी महेश भट्ट की फिल्म जख्म से इंस्पायर्ड है। ये फिल्म साल उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई थी। सीरियल में अदिति और जैन इमाम की केमिस्ट्री काफी चर्चा में चल रही है। खबरों की माने तो अदिति का परिवार जैन इमाम को पसंद नहीं करता था, इसलिए उन्होंने अदिति को मुंबई दे दिया, राजस्थान में वापस लाया। आज के समय में अदिति अपने परिवार के साथ रहती है। अपने परिवार की खुशी के लिए अदिति अपने प्यार को भूल गई है और दोनों ने एक दूसरे को इंस्टाग्राम पर अनफॉलो कर दिया। इन दिनों स्टार स्टार प्लस का धारावाहिक एक ग्राम सब कुछ दिखाई दे रहा है।